सचिन पायलट ने एक बड़ा हमला किया है बीजेपी पर। सचिन पायलट ने कहा कि बीजेपी दक्षिण में साफ और उत्तर में हाफ है। इतना ही नहीं, मोदी की कोई लहर नहीं है और rajasthan में भी कांग्रेस का स्ट्राइक रेट अब की बार बेहतर होगा।
हमारे साथ कांग्रेस पार्टी के महासचिव और छत्तीसगढ़ के प्रभारी सचिन पायलट साहब हैं, उनसे बातचीत करेंगे। आ, पायलट साहब, बहुत बहुत शुक्रिया IndiaTV से बातचीत के लिए। सबसे पहला सवाल, पहला फेज वोटिंग का खत्म हो चुका है, क्या असेसमेंट है कांग्रेस पार्टी का? क्योंकि पिछले 19 के चुनावों में इन्हीं सीट्स पर इंडिया अलायंस पार्टनर्स ने अच्छा किया था एनडीए के मुकाबले।
नहीं नहीं, समय <clears throat> पूरा बदल चुका है। जो पहले चरण में मतदान हुआ है, जो रिपोर्ट्स हमको मिली हैं, उसमें पहली बात तो कोई वेव नहीं है और मतदान कम हुआ है, मतलब लोगों में वो उत्सुकता भी नहीं है। लेकिन ये कहीं ना कहीं बदलाव का चुनाव है, क्योंकि 10 साल से लगातार पूर्ण बहुमत की भाजपा सरकार बनकर आई। 10 साल में क्या किया उसका लेखा जोखा किसी ने दिया नहीं। अब बात हो रही है 2047 की, वो कह रहे हैं अभी तो हम गड्ढा भरा है 10 साल में, अब हम काम शुरू करेंगे। तो अपने लिए तो आप 10 साल काम कर लिए, 5 साल और मांग रहे हैं, मतलब 15 साल। और जो फौज में भर्ती होना नौजवान चाहता है उसको दे रहे हो आप 4 साल अग्निवीर के। तो ये न्यायपूर्वक कार्रवाई नहीं है। और लोगों को भाजपा के जो, अ, सरकार के लोग हैं उनको अपना लेखा जोखा देना चाहिए, रिपोर्ट कार्ड देनी चाहिए। भविष्य के आश्वासन देते देते 2 बार चुनाव जीत गए, इस बार परिवर्तन होगा। और मुझे लग रहा है कि जो रुझान है, जो फीडबैक मुझे मिल रहा है, उसमें जहाँ जहाँ कांग्रेस और बीजेपी के सीधा मुकाबला है वहाँ पे कांग्रेस का स्ट्राइक रेट पहले से बहुत बेहतर रहेगा। इस बार जो चर्चा चल रही है कि बीजेपी का साउथ से साफ और नॉर्थ में हाफ, ये आंकड़ा हो सकता है।
प्रधानमंत्री जो है अटैक कर रहे हैं आपके पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी पर, कह रहे हैं कि पिछली बार उन्होंने अमेठी छोड़ा था और इस बार हालात ये होने जा रहे हैं कि उनको वायनाड से भी भागना पड़ेगा। इस तरह की बात उन्होंने।
इस प्रकार के बयानों का कोई जवाब देने का मतलब नहीं है, क्योंकि, अ, लाखों वोट से राहुल गांधी चुनाव जीते थे पिछली बार, इस बार फिर जीतेंगे जब 26 तारीख को वोट पड़ेगा। लेकिन हमारी पार्टी में किसको कहाँ से चुनाव लड़ना है निर्णय पार्टी करती है और हम सब पार्टी कार्यकर्ता उसकी, उसको फॉलो करते हैं। अब ये तो बीजेपी ने बहुत सारे लोगों का टिकट काट दिया, अपने मंत्रियों के टिकट काट दिए दिल्ली में, बाकी राज्यों में। तो ऐसा उन मंत्रियों ने क्या गलत काम किया था, आप टिकट काट दिया आपने? तो उनसे पूछ सकते हैं ना कि आपने इतने परिवर्तन किया है, एंटी इनकम्बेंसी थी या कोई चार्जेस थे या काम सेटिस्फैक्ट्री नहीं था। तो आप सवाल पूछ रहे हो तो जवाब देने का भी आपको, अ, होना चाहिए कलेजा।